Hello guys, my name is Kuldeep and welcome to Study Funda. So आज के सिलेक्शन में हम बात करेंगे नए क्वेश्चन के बारे में MCQs के फॉर्म में, जो daily current affairs के जो इशू हैं उस पर ये बेस्ड होंगे। और ये जो क्वेश्चन है ना वो हमारे CDS, CAPF, AFCAT, NDA या जो बाकी जो अदर गवर्नमेंट एग्जाम है ना उनके लिए वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो ठीक है, तो इस वीडियो को आप एंड तक देखना और ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि which state has white onion has got GI tag, मतलब वे कौन सा स्टेट है जिसमें जो वाइट ओनियन है उसको जीआई टैग मिल गया था। ठीक है, तो जीआई टैग मतलब जियोग्राफिकल इंडिकेशन, जियोग्राफिकल इंडिकेशन। ठीक है, तो ऑप्शन है इसमें ओडिशा, हरियाणा, महाराष्ट्र या कर्नाटका। ठीक है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी महाराष्ट्र। मतलब महाराष्ट्र में जो वाइट ओनियन है उसको जीआई टैग मिल गया है। तो देखते हैं इसके बारे में। तो जैसे इसमें लिखा है कि वाइट ओनियन जो कि अलीबाग में सबसे ज़्यादा फेमस है, अलीबाग और महाराष्ट्र के रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में, वो उसको जियोग्राफिकल इंडिकेशन का टैग मिल गया है, giving the crop a unique identity. मतलब जो जब इस, जिसको जियोग्राफिकल टैग मिल जाता है तो इसको एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन मिल जाती है और वो जो बाकी जो फॉरेन कंट्रीज़ में हो, होती हैं तो वहाँ पर उसको और ज़्यादा प्रेफरेंस मिलती है बाकी अदर प्रोडक्ट से। ठीक है, तो ये इसका मतलब होता है। तो ये कुछ इस तरीके की दिखती है और ये जियोग्राफिक इंडिकेशन शान है जिसका, और इसकी थीम याद रखने ना, अतुल्य भारत की अमूल्य निधि, मतलब, मतलब ये है कि invaluable treasure of incredible India, invaluable treasure of incredible India. तो इसकी इसकी टैगलाइन भी आप याद रखना। तो जियोग्राफिकल जो इंडिकेशन जो है जिसको हम जीआई बोलते हैं, are part of the intellectual property right, मतलब ये पार्ट है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का, जो कि किसके अंडर आता है, Paris convention for the protection of industrial property. तो इस चीज, इस पॉइंट को आप याद रखना, हमारा जीआई किसके अंडर आता है, Paris convention for protection of industrial property के। ठीक है, तो ये इसमें मेन पॉइंट उठ जाता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which state will host the 56 national cross country championship in 2022, मतलब वो कौन सा स्टेट है जहां पर छप्पनवीं नेशनल क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप जो कि 2022 में होगी। ठीक है, ऑप्शन है इसमें मणिपुर, नागालैंड, त्रिपुरा या मिजोरम। ठीक है, तो आपने अगर इसको ऑप्शन मतलब आप, आप इन क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट भी कर सकते हैं और अपना उसको कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो इसका सही आंसर क्या होगा, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी नागालैंड। तो ठीक है, तो नागालैंड जो स्टेट है उसमें ये जो क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप है जो, जो कि 2022 में होगी वो नागालैंड स्टेट में होगी। तो ठीक है, तो जैसे इसमें लिखा हुआ है कि चीफ मिनिस्टर जहाँ के हैं तो नेफ्यू रियो जो कि चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने बताया कि जो ग्रेट उन्होंने एक्सप्रेस मतलब ग्रेटिट्यूड एक्सप्रेस किया है कि to A F I for the plotting the 56 national cross country championship 2022, मतलब इसके बारे में उन्होंने इन्फॉर्मेशन दिया है।
तो ये वहाँ का कुछ ये सीन है, वहाँ की जो पिक्चर है नागालैंड अटेंशन एन एस ए, जिसको एन ए एस बोला गया है। और ये नागालैंड के जो इंडिया का मैप है, तो नागालैंड जो कि एक नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है, तो नागालैंड की ये पोजीशन है जो। देन नेक्स्ट क्वेश्चन कि in which country recently inaugurated Atmanirbhar Bharat corner to promote India tribal arts and craft. मतलब इसका मतलब ये है कि ऐसा वो कौन सा कंट्री, मतलब किस कंट्री में जो आत्मनिर्भर भारत के जो कॉर्नर है वो उसको इनॉग्रेट किया है, जिसमें हम क्या जिसमें क्या प्रमोट किया जाएगा, इंडिया के जो ट्राइबल आर्ट्स हैं और क्राफ्ट हैं उसको प्रमोट किया गया। तो वो किस कंट्री में किया गया है, ठीक है। तो ऑप्शन है इसमें ऑस्ट्रेलिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया या कनाडा, ठीक है। तो ये ऑप्शन है इसमें, तो इनमें से कोई एक सही आंसर होगा। तो इसका सही आंसर है कनाडा। तो कनाडा में ये इसको इनॉग्रेट किया है, जिसका नाम है आत्मनिर्भर भारत कॉर्नर, जिसमें इंडिया के जो ट्राइबल आर्ट्स हैं या जो इंडिया के जो ट्राइबल जो क्राफ्ट्स हैं उसको उनको प्रमोट किया जाएगा। तो जैसे कि इसमें लिखा है कि ये इसको जब ये ना गांधी जयंती पर ये सब चीज़ें की गई थी, तो आत्मनिर्भर भारत कॉर्नर है, तो उसमें जो जी आई टैग की जितनी भी ट्राइबल आर्ट्स होंगे या जो क्राफ्ट प्रोडक्ट्स होंगे जो जो इंडिया से बिलोंग करते हैं उनको इनॉग्रेट किया गया है। कहाँ पर? हाई कमीशन ऑफ इंडिया जो कि ओटावा जो कनाडा में, ठीक है। इसके अलावा जो आत्मनिर्भर कॉर्नर है वो क्या प्रमोट करता है, वो ट्राई ट्राइफेड के बारे द्वारा ये प्रमोट किया है, जो कि इनॉग्रेट किया गया था हाई कमिश्नर के द्वारा, जो कि India high commissioner of India है टू कनाडा मिस्टर, और जिनका नाम क्या है, मिस्टर अजय बिसारिया। तो इनको याद रखना, और ये वहाँ की पिक है, ठीक है। तो ठीक है, तो इस पॉइंट को भी याद रखना, high commission of India to Canada क्या होना है, अजय बिसारिया, ठीक है। तो इस पॉइंट को भी आप याद रखना। देन नेक्स्ट क्वेश्चन देखे जाएं तो name the web portal launch by government to find solution to India's waste waste problem. मतलब इसका मतलब ये है कि मतलब वह उस वेब पोर्टल का नाम बताना है जो कि लॉन्च किया है गवर्नमेंट के द्वारा, जिसमें वेस्ट प्रॉब्लम का सॉल्यूशन दिए जाएंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है। तो ऑप्शन है इसमें magnet hope, waste to wealth, millennium development या अर्बन एक्शन। तो ये चार ऑप्शन है, इसमें से एक सही आंसर होगा। तो इसका सही आंसर है waste to wealth. Waste to wealth नाम का एक पोर्टल है, वेब पोर्टल है, जिसमें सॉल्यूशन दिए जाएंगे वेस्ट प्रॉब्लम के लिए, ठीक है। जैसे कि इसमें लिखा है कि गवर्नमेंट न्यूज़पेपर इसमें कट आउट है कि government launch web portal to find solution to India's waste problem. मतलब इंडिया में जो अभी वेस्ट प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा है, अलग अलग तरह के वेस्ट प्रॉब्लम है, अलग अलग तरह की इसमें वेस्ट है, लाइक इलेक्ट्रिकल वेस्ट हो गए या, या मेडिकल सप्लाइंट वाली जो वेस्ट हो गई, जिसमें अभी अभी हाल फिलहाल में से मास्क हो गया या सैनिटाइजर हो गया, कुछ अलग अलग मेडिकल इक्विपमेंट हो गई या और भी जो वेस्ट की जो प्रॉब्लम है वो इंडिया में काफ़ी ज़्यादा है। तो इसके लिए एक पोर्टल बनाया है वेस्ट टू वेल्थ पोर्टल, ठीक है।
तो वो ये जो वेस्ट टू वेल्थ पोर्टल है वो गांधी जयंती पर इसको मतलब ये गांधी जयंती के मौके पर इसको इनॉग्रेट किया गया था। तो government on the Saturday launch a web portal to bring together technology provider, मतलब गवर्नमेंट ने इस पोर्टल को लॉन्च करके वेब पोर्टल लॉन्च किया। तो इसके जरिए ना तो टेक्नोलॉजी प्रोवाइड की जाएगी, गवर्नमेंट के जो स्टेक होल्डर हैं या जो अर्बन लोकल बॉडीज़ हैं उनको सॉल्यूशन ढूंढने में आसानी रहेगी, जो वेस्ट प्रॉब्लम की जो प्रॉब्लम है उसके लिए सॉल्यूशन ढूंढने में आसानी रहेगी। तो इस चीज़ को आप याद रखना, वेस्ट टू वेल्थ पोर्टल है जिसको लॉन्च किया गया और कब किया गया था, गांधी जयंती पर सेकेंड अक्टूबर को, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the theme of 2021 world space week, मतलब 2021 का जो वर्ल्ड स्पेस वीक है उसकी थीम क्या है। ऑप्शन है gateway to stars, the moon gateway, satellite improve life या वोमेन इन स्पेस, ठीक है। ये चार ऑप्शन है, इसमें से कोई करेक्ट आंसर होगा तो इसका सही आंसर है option number D, women in space. तो 2021 का जो वर्ल्ड स्पेस वीक है इसका थीम है वोमेन इन स्पेस। तो जैसे कि इसमें लिखा हुआ है कि वर्ल्ड स्पेस वीक है जो कि स्टार्ट हो गया अक्टूबर 4 से with thousands of event globe में, मतलब हर पूरे ग्लोब मतलब पूरे वर्ल्ड में थाउजेंड्स ऑफ ऐसे काफ़ी सारे इवेंट इसमें सेलिब्रेट किए जा रहे हैं। तो ये इंस्पायर कर रहा है नेक्स्ट जनरेशन को और सेलिब्रेट कर रहा है अकम्प्लिशमेंट, जो भी अकम्प्लिशमेंट हुई है जो स्पेस में, वो ये सब चीज़ें बता रही हूँ। और स्पेस सेक्टर में जितने भी कॉन्ट्रीब्यूशन मिला है और वुमेंस का, ठीक है, तो इस वजह से ये सब चीज़ें की जा रही हैं। तो वर्ल्ड स्पेस वीक 2021 का सेलिब्रेट किया है और इसकी थीम है वुमेन इन स्पेस। इस चीज़ को याद रखना है, ये कुछ इसका ये थीम है जो कि 4 अक्टूबर से लेकर 10 अक्टूबर के बीच में की जाएंगी। और जो वर्ल्ड स्पेस वीक है वो एक यूएन डिक्लेयर्ड सेलिब्रेशन, सेलिब्रेशन ऑफ स्पेस है जो कि 1999 से है and is consider as the largest space event है। और ये इसको ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट स्पेस इवेंट है, इसको ऐसे कंसीडर किया गया है, ठीक है। इस चीज़ को, इस पॉइंट को आप याद रखना। देन नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन है recently who has launched the wetland of India portal, मतलब ये है कि वेटलैंड इंडिया पोर्टल है उसको किसने लॉन्च किया है। ऑप्शन है नरेंद्र मोदी, भूपेंद्र यादव, रामनाथ कोविंद या पीयूष गोयल, ठीक है। ये चार ऑप्शन है, इसमें से एक सही आंसर होगा। तो इसका सही आंसर है option number B, Bhupendra Yadav. तो भूपेंद्र यादव जो मिनिस्टर हैं उन्होंने वेटलैंड ऑफ इंडिया पोर्टल को लॉन्च किया है। तो जैसे इसमें लिखा है on the occasion of Gandhi Jayanti, मतलब गांधी जयंती के ओकेजन पर जो हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं इन्वायरमेंट के, वो जो है भूपेंद्र यादव, इस पॉइंट को भी याद रखें, भूपेंद्र यादव हैं, उन्होंने गांधी जयंती पर इस पोर्टल को लॉन्च किया है जिसका नाम है वेटलैंड ऑफ इंडिया पोर्टल, मतलब वेटलैंड ऑफ इंडिया पोर्टल, ठीक है। इसमें सारी इन्फॉर्मेशन होगी वेटलैंड से रिलेटेड जितने भी अपने इंडिया में, अपने कंट्री में है, ठीक है। इसके अलावा उन्होंने बोला है कि ये आइकॉनिक वीक है आज़ादी का महोत्सव, महोत्सव of the ministry being celebrated from October 4 to, मतलब 4 अक्टूबर से लेकर चार दस तक, 4 अक्टूबर से लेकर 10 अक्टूबर तक इसके बीच में ये आज़ादी का महोत्सव चल रहा है, तो तभी गांधी जयंती पर ये इस पोर्टल को लॉन्च किया है भूपेंद्र यादव, जो कि यूनियन मिनिस्टर है environment forest and climate change के। तो ठीक है, ये पॉइंट को याद रखना, ये भूपेंद्र यादव इन तो ये है। Then next question इसमें देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है who has become the first player to complete hundred catches for a franchise in the IPL history. मतलब क्वेश्चन ये है कि ऐसा वो कौन सा फर्स्ट प्लेयर है जिसने हंड्रेड कैचेस कंप्लीट कर लिया, ये वो भी एक किसी फ्रेंचाइजी के लिए आप, आप पूरी आईपीएल हिस्ट्री में, ठीक है। ऑप्शन है आरजी शर्मा, किरण पोलार्ड, सुरेश रैना या एम एस धोनी, ठीक है। ये चार ऑप्शन है, तो इनमें से एक सही आंसर होगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर है option number D, M S Dhoni. Mahendra Singh Dhoni ने हंड्रेड कैचेस कंप्लीट कर लिए किसी एक फ्रेंचाइज के लिए पूरी आईपीएल हिस्ट्री में। तो जैसे कि इसमें लिखा है न्यूज़ में कि ये जो मैच था Sunriser S R H versus C S K के बीच में, तो उस मैच में एम एस धोनी ने become first player to complete hundred catches, उस मैच में हंड्रेड कैचेस की जो रिकॉर्ड है उसको कंप्लीट कर लिया था अब पूरे आईपीएल हिस्ट्री में, ठीक है। इसके अलावा ही achieve the feat during the match 44 of IPL 2021 against Sunriser Hyderabad at Sharjah cricket stadium. मतलब एस आर एच का मतलब है सनराइजर हैदराबाद, जो कि शारजाह क्रिकेट स्टेडियम में हो रहा था यूएई में, ठीक है। इस पॉइंट को आप याद रखना। अभी के जो आईपीएल चल रहे हैं, मतलब फर्स्ट फेज हो रहा था इंडिया में एंड सेकंड फेज हो रहा है यूएई में। तो ये जो 44 मैच था जो कि शारजाह क्रिकेट स्टेडियम में हो रहा था। तो आईपीएल के बारे में थोड़ा देखते हैं। आईपीएल इसको बोलते हैं इंडियन प्रीमियर लीग है, जो कि एक प्रोफेशनल 2020 क्रिकेट लीग है। मतलब ये टी इसमें 2020 मैचेस खेले जाते हैं, ठीक है। तो इसमें आई सबसे ज़्यादा रन किसने बनाए? विराट कोहली ने, जिनका 6210 रन है। सबसे ज़्यादा विकेट किसने लिए? लसित मंगला, मल-, लसित मलिंगा ने 170। और फॉर्मेट है इसका टी ट्वेंटी, ठीक है। इसका जो मतलब सबसे पहले स्टार्ट कब हुआ था? 2008 में हुआ था इंडिया में, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखना। और करंट में जो चैंपियन है मुंबई इंडियंस, जो कि 5 बार जीत चुके हैं। तो ये आईपीएल की हिस्ट्री थे। तो ये कुछ पॉइंट थे जो अभी भी क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन आईपीएल के बारे में आ जाते हैं, तो इन पॉइंट को भी आप याद रखना। Then next question इसमें देखें तो which institution release the report title, मतलब कोई कौन सा इंस्टीट्यूशन इसने ये रिपोर्ट रिलीज किया जो इसका टाइटल है best practice in the performance of district hospital, ये रिपोर्ट है। तो ये रिपोर्ट किस इंस्टीट्यूशन ने रिलीज किया, ठीक है। ऑप्शन है इसमें एम्स, नीति आयोग, आईएमए या वर्ल्ड बैंक, ठीक है। तो ये चार ऑप्शन है, तो इसमें से एक सही आंसर होगा। तो इसका सही answer option number B, NITI Aayog. तो नीति आयोग ने ये रिपोर्ट रिलीज किया, ठीक है।
तो इसके बारे में देखते हैं। तो नीति आयोग ने रिपोर्ट रिलीज किया कि performance assessment report of district hospital, मतलब इस रिपोर्ट का नाम है। तो it best practice in the performance of district hospital, मतलब जितनी भी बेस्ट प्रैक्टिस है जो भी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में वो ये इस रिपोर्ट के द्वारा बताया जा रहा है। तो the report is an outcome of collaboration with, मतलब ये जो रिपोर्ट है किसके साथ कोलेबरेट करके बनाई गई है, बनाई गई है ministry of health and family welfare और डब्ल्यू एच ओ। मतलब इसमें नीति आयोग भी है, देन मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ में मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ भी है, देन इसके अलावा डब्ल्यू एच ओ इंडिया भी है। तो ये तीन एक पॉइंट याद रखना, ये मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और प्लस डब्ल्यू एच ओ के साथ मिलके ये रिपोर्ट बनाई गई है, तो इस पॉइंट को याद रखना। और इसमें टोटल 760 डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल इसमें लिए गए हैं पूरे स्टेट और यूनियन टेरिटरीज से, जिसमें इस रिपोर्ट में पार्टिसिपेट किया गया है, ठीक है। तो नीति आयोग के बारे में थोड़ा देख लेता हूँ। ये एक गवर्नमेंट एजेंसी है, ठीक है, नीति आयोग जो कि एक पब्लिक पॉलिसी थिंक टैंक है, ठीक है, जो कि फॉर्म की गई थी 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग, ठीक है, और ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर आती है। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली और इसके चेयरपर्सन नरेंद्र मोदी, ठीक है, इस चीज़ को आप याद रखना। देन नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which state government has started Hara Bhara drone based afforestation project. मतलब क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि ऐसी वो कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिसने हरा भरा drone based afforestation project start किया है। तो ऑप्शन है इसमें, ऑप्शन है इसमें कि राजस्थान, महाराष्ट्र, तेलंगाना या कर्नाटका। तो ये चार ऑप्शन दे रखे हैं, तो इसमें से एक सही आंसर होगा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, तेलंगाना। तो तेलंगाना के स्टेट गवर्नमेंट ने हरा भरा ड्रोन प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है, अफॉरेस्टेशन प्रोजेक्ट है ये, तो इसको स्टार्ट किया गया ड्रोन के द्वारा। तो जैसे कि इसमें लिखा है कि तेलंगाना लॉन्च हरा भरा ड्रोन बेस्ड अफॉरेस्टेशन प्रोजेक्ट, और इसमें इस प्रोजेक्ट को जो एक्टर है राणा दग्गुबाती, उन वो इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं इस प्रोजेक्ट के, जो कि लॉन्च किया। ये ऐसा इंडिया का फर्स्ट ऐसा एरियल सीडिंग कैंपेन है जो कि सीड कॉप्टर ड्रोन के द्वारा की जा रही है, और जो कि at the K V A park in Hyderabad, मतलब कि के वी ए पार्क हैदराबाद में किया जा रहा था, ठीक है। मतलब इसमें काफ़ी सारे पॉइंट हैं। पहला ये तेलंगाना में, दूसरा इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन है, राणा दग्गुबाती, और ये ऐसा इंडिया का फर्स्ट ऐसा फर्स्ट एरियल सीडिंग कैंपेन है जो कि सीड कॉप्टर ड्रोन के द्वारा किया जा रहा है, और ये कहाँ पर हो रहा है, आई इन हैदराबाद में के वी ए पार्क में। तो ये 3 से 4 पॉइंट है, इनको याद रखना। और इसमें जो अंडर रैपिड रिफॉरेस्टेशन हो रहा है बाय ड्रोन्स के द्वारा, तो इसमें 50 लाख से ज़्यादा ट्रीज को इसमें प्लांट किया जाएगा। इसके अलावा 12,000 जो हेक्टेयर ऑफ लैंड है इसमें इन फॉरेस्ट अक्रॉस, इसके अलावा 33 डिस्ट्रिक्ट हैं इसमें, मतलब 12,000 हेक्टेयर लैंड है जो कि पूरे फॉरेस्ट में, जो कि 33 डिस्ट्रिक्ट में आएंगे, वहाँ पर ये प्लांट लगाए जाएंगे। तो ठीक है, ये 3 से 4 पॉइंट इसमें हो जाते हैं इंपॉर्टेंट, तो इनको आप याद रखना।
ठीक है, तो ड्रोन से तो जैसा कि इसका हम पॉइंट को भी यूज़ कर सकते हैं पेपर टू में। देखिए ड्रोन का यूज़ किया जा रहा है एग्रीकल्चर में, जैसे मैंने कुछ टाइम पहले ड्रोन से रिलेटेड वीडियो बनाई थी तो उसमें भी मैंने बताया था कि ड्रोन का यूज़ एग्रीकल्चर में भी किया जाता है। तो सेम यही एग्जाम्पल आप उस जो भी पेपर टू में कोई भी टॉपिक आता है, ऐसे आता है एग्रीकल्चर रिलेटेड या ड्रोन का यूज़ कैसे टेक्नोलॉजी, जो ड्रोन टेक्नोलॉजी है हम एग्रीकल्चर में कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो इसका एग्जांपल दे सकते हैं कि तेलंगाना गवर्नमेंट है उसका हरा भरा ड्रोन प्रोजेक्ट है वो एग्रीकल्चर में यूज़ कर रही है या अफॉरेस्टेशन में यूज़ कर रही है, प्लांट लगाने में यूज़ कर रही है, तो ड्रोन टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रही है। तो ऐसे इसका एग्जाम्पल आप दे सकते हैं। ठीक है, तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं कल कल नए एमसीक्यूज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद एंड जय हिंद।